Hello friends, welcome back to my channel. मैं रजनी और आज मैं आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ एक अनोखी चटनी। और ये चटनी की रेसिपी बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार है, शायद ही आप लोगों ने कभी इसको खाया होगा और अगर खाया है तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो आज मैं आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ पके हुए अंबार की चटनी। तो चलिए देखते हैं इसको हमने कैसे बनाया है। तो यहाँ मैंने पका हुआ अंबार लिया है, ये देखिए इस तरीके से, और इसको हम चक्कू की हेल्प से छील लेंगे और एकदम सिंपल तरीके से हम इसको बनाएंगे, बहुत ही टेस्टी लगता है। और तो इसको हम बहुत ही आराम से छीलेंगे वरना ये फूट जाएंगे। तो इसी तरीके से हम सारे अंबार को पहले छील लेते हैं और उसके बाद हम इसका जो पल्प है वो निकालेंगे। और इसका जो पल्प है वो बहुत ही कम होता है, लेकिन खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है इसकी चटनी। तो आप लोग भी इसको ट्राई ज़रूर कीजिएगा एक बार, बहुत ही अच्छा लगेगा। और जो ज़्यादा घुले हुए अंबार हैं उनका छिलका आप आराम से हाथों से ही निकाल सकते हैं, बहुत ही बढ़िया से उसका छिलका निकल जाएगा। और जो थोड़े से टाइट हैं उनको हम चक्कू से छील लेंगे। तो ये देखिए जो ज़्यादा घुले हुए हैं वो फूट जा रहे हैं, तो हम इसको आराम से चक्कू की हेल्प से निकाल लेंगे। ये देखिए बहुत ही अच्छी तरीके से इसका छिलका निकल रहा है। और ये देखिए मैंने सारा जो अंबार था वो छील लिया है, सारा छिलका निकाल लिया अच्छे से। तो हम इसको इस तरीके से दबा के और इसका पल्प जो है वो निकाल लेंगे। और अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिए। बेल बटन दबाना बिल्कुल ना भूलें नोटिफिकेशन के लिए, उससे आप हमारी वीडियो सबसे पहले देख पाएंगे। तो ये देखिए हम इसी तरीके से सारा पल्प निकाल लेंगे। और ये देखिए मैंने सारा पल्प निकाल लिया है, बहुत ही अच्छे तरीके से निकल गया है। ये देखिए कुछ इस तरीके से है, ये पका हुआ उसकी जो गुठलियाँ हैं वो हमने अलग कर लिया है। तो अब हम इसमें मिक्स करेंगे नमक और अब हम इसमें डालेंगे आधी छोटी चम्मच से भी कम ड्राई रोस्ट मसाला। और ये ड्राई रोस्ट मसाला की रेसिपी हमारे चैनल पर अपलोड है, तो आप वहाँ से देख सकते हैं, बहुत ही अच्छा मसाला है। और आधा चम्मच डालेंगे हरी धनिया की चटनी और इन सभी को डाल के हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इससे चटनी हमारी बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगी। तो इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और अब हमें इसमें कुछ भी नहीं डालना है, ये ऐसे ही बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगी। और अब हम इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे। और पके हुए अंबार की जो चटनी है वो मैं पहली बार बना रही हूँ, लेकिन मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया है। तो ये देखिए मैंने चटनी को प्लेट में निकाल लिया है। और आप लोग भी इस रेसिपी को एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा, उम्मीद करती हूँ बहुत ज़्यादा पसंद आएगा।
और आप इसको दाल चावल के साथ, पूड़ी पराठे के साथ, किसी के साथ भी खाइए, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगा। तो उम्मीद करती हूँ आप लोग इसको एक बार ज़रूर ट्राई करेंगे। और मुझे कमेंट करके बताइए कि मेरी ये पके हुए अंबार की चटनी की रेसिपी कैसी लगी। अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। बेल बटन दबाना बिल्कुल ना भूलें नोटिफिकेशन के लिए। इससे आप हमारी वीडियो सबसे पहले देख पाएंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।